हेलो फ्रेंग्स आज हम बनाएंगे तोरन मल्टिकलर तोरन आज हम बनाएंगे तो देख लेते हैं मतेरियल क्या-क्या चाहिए तो वाइट कोड लिया है मैंने यहापे और यह ग्लू पिंक ग्रीन औरेंज यहलो और जो लेंद हमारी रहेगी जो वाइट कोड है उसकी लेंद रहेगी हमारी दो बीटर और यहां पर देखिए टू रिंग ली है और यहां पर मैंने बेट्स लिये हैं बैल लिये हैं जो वाइट कोड है हमारे 48 यूज हुए है और जो ब्लू कोड है वह हमारे 12 कोड यूज होंगे ब्लू कोड जो फर्स्ट में हम यूज हो करेंगे वह 12 लगेंगे बाकि सारे 880 कोड ही यूज होंगे इसमें और जितने भी हमारे मोती लगे है वो टोटल पूरे मोती हमारे 33 हमें चाहिए और बैल हमें चाहिए 11 सोरी 11 नहीं 22 22 हमें बैल चाहिए और यहां पर देखिए कुछ इस तरीकी की मिरर लिया है मैंने 11 हमारे मिरर ये वाले यूज होंगे और 11 ये वाले बिल्कुल ऑप्शनल है आप चाहे तो लगाए जिन चाहे तो नहीं है तो नहीं लगा सकते तो उचे लिए शुरू करते हैं इसको बनाना तो यहां पर देखिए फ्रेंड सबसे पहले हमने रिंग ले ली है और डबल फोल्ड करके हमने 38 इंच का यहां पर एक कोड ले लिया है डोर की साइज का इसको हम अलका सा मैल्ट कर लेंगी और आपस में चिप्त का देंगी इस तरीके से और रिंग में इस तरीके से अटैच कर देंगे सेम इसी तरीके से दूसरी साइड से भी हम दूसरी रिंग में अटैच कर लेंगी दिखिए इस तरीके से और अब मैं इसको यहां पे set कर लूँगी दिखिए दोनों साइड से अच्छे से set हो चुकी है यह attach हो चुकी है और अब मैंने यहां पे इसको अच्छे से लगा लिया है अब हम इससे code अड़ करेंगी जो white code है हमारे डेड मीटर के है इस तरीके से two code हमें attach करने है two code attach करके side वाला code है वो हमें एक बार फिर से निकालना है इस तरीके से ये देखिए फिर से हमने एक code attach किया फिर दूसरा code ये देखिए side वाला code दो code attach करेंगे और फिर side वाला code हमारा रहेगा इधर की side वाला भी और इधर की side वाला भी वो एक एक बार हम निकाल देंगे तो यहां पर देखिए मैंने blue color ले लिया है blue color के जो code है हमारे उसकी length अभी मैंने इसमें डीड मीटर के लिए है कमपट जाएंगे मेरे तो मैंने वीडियो में बताया है आगे कि 2 मीटर के हमें चाहिए जो color वाले code है वो हमें 2 मीटर के use होंगे तो इसी तरीके से हम सारे code attach कर लेंगे 4-4 code हमें attach करने है 4 white करेंगे फिर blue करेंगे फिर white करेंगे 4 और फिर अपना जो भी color लेंगे वो तो मैंने आपे orange color लिया हुआ है तो इसी तरीके से हम attach कर लेंगे 2-2 code हमें डालने हैं और इस तरीके से side वाला code एक बार फिर से निकाल लेना है यह देखिए इस तरीके से फिर हमें क्या करना है 4-4 code लेंगे और इस तरीके से note लगाते जाएंगे यह देखिए इस तरीके से 4 code लेंगे और एक simple square note हमने यह आपे लगा दिया तो हमें इस तरीके से जैसे कि अभी हमारी एक line complete हो गई दूसरी line हमने start कर दी तो इस तरीके से हमें note लगा के complete करना है और यहाँ पर side में देखिए हमें हलका सा gap देना है ताकि हमारी जो side वाला है उसके बराबर में यह आ सके यह देखिए जैसे कि हमारी दो line यहाँ पे बना लिए हमने अब यह तीसरी line हो गई यहाँ पर देखिए इसी तरीके से जो हमारे बीच के code आते जाएंगे उसमें हम note लगाते जाएंगे और इसी तरीके से हमें 5 यहाँ फिर 7 लाइने हमें complete करनी है जाएंगे जह्मएत है यह दिखिए जो हमारा साइड का कोड है इसमें हमें हलका सा गैप देके तब हमें नोट लगाना है इस तरीके से टैट नहीं लगाना है इस तरीके से लगाना है हलके से और साइड वाला कोड दिला चोड़के गैप रखना है इस तरीके से अच्छे से हम यहां पर गैप चोड़ेंगे और यहां पर देखिए को नोट लगा देते हैं इतना हम इसको बना के रेडी करेंगे इसकी लेंद तक यहां पर आप दे सकते हैं मैंने यहां पर इतना बना लिया है जो वाइट कोड रहेंगे हमारे देखिए इस तरीके से दो नोट में दिखाए देने चाहिए और जो ब्लू कलर का कोड हमारा उसमें हम एक नोट और में यहां पर एक्स्ट्रा नोट लगाना है जो हमारी लेंद इसकी कोड है हमने 7 यहां पर रखी है तो आप या तो 5 रखिए या फिर 7 6 नहीं होने चाहिए तो इस तरीके से हमारे नोट अलग दिखने चाहिए और यह जो हमारे जो कलर का कोड लेंगे उसमें हमने इस तरीक तो अब हमें क्या करना है जो हमारे दिखिए यह वाले फॉर्कोट है एक नोट की वो सारे के सारे इधर पाइपिंग होंगे और जो इधर वाला इधर की साइड यह वाले फॉर्कोट पाइपिंग करने हैं एक के करके करने है लो गवाले द calming है अब बाया है भॉर्कोट बदिए करने हैं पाइपिंग हमें पाइपिंग होंगे सारे के सा कि यह देखिए थर्ड कोड ले लिया मैंने और इस पर भी हम सारे कोड पाइपिंग कर लेंगे कि देखिए फोर कोड लेंगे और यहां पर हम पाइपिंग कर लेंगे इस तरीके से अब हमें यहां पर देखिए इधर जो हमारा यह वाला नोट है इसमें फोर कोड है और यह फोर कोड हम यहां पर पाइपिंग करेंगे सेम इसी तरीके से कि यहां पर हमने जो फोर कोड सुरू में जहां हमने फोर कोड अटेच किये हैं यहां पर आप टू कोड अटेच कर सकते हैं कि यह कि मैं तुच्ट अटेच कर सकते हैं इस्ट बी फोर कोड यहां पर पाइपिंग कर लिए हैं और इस तरीके से हमें यहां पर जैसे की ओरेंज है और यह वाले फोर कोड है यह वाले ऐसे पाइपिंग कर लेने हैं और इधर के फोर कोड पर यह वाले कोड पाइपिंग कर लेने हैं सेम ऐसे ही तरीके से हमें बना लेना है और अब हम यहां पर देखिए और टूखोड यां लेंगे और टूखोड यहां पर ओर फॉर्कोड बीच में लेखे यहां पर एक बड़ा सा नोट लगा देंगे तरह किसे सेम ऐसे यहां पर लगाएंगे पॉरकोट बीच में ले लेंगे और टू कोट से हम पॉरकोट से नोट लगा देंगे यहां पर अब जो हमारा यह वाला पॉर्शन है इस पर हमें देखिए यहां पर करके दिखाते हूं यह वाला जो है कोड इसको एक दबाएंगे एक चोड़ेंगे एक दबाएंगे इस तरीके से हमें सारे कोड्स को इधर ही कट्टे कर लेना है इस तरीके से और अब हम क्या करेंगे यह हमारे जो फूर कोड है और यह वाला कोड लेंगे और यहां पर पाइपिंग करेंगे देखिए सेकेंड वाला कोड लेंगे फिर से पाइपिंग कर लेंगे थर्ड वाला कोड लेंगे और फिर से पाइपिंग कर लेंगे यह देखिए फ्रेंस यह कोड हमने डेड़ मीटर के लिए हैं तो यहां पर देखिए चोटा रह गया है आप दो मीटर के कोड आप यहां पर लेजिए तो देखिए इधर के कोड हम यह वाले कोड पाइपिंग कर लेंगे वाइट कोड के उपर कीजर कप देखिए कीजुरा यहां एएक है कीजर मीटर कीजर कौर के जहां आप जबताव झालाब लाहें ज flop प्रवाला कोट लेंगे और फिर से हम यहां पर पाइपिंग कर लेंगे को यपे दिखिए हमैं इस तरीके से कोर्स को आचे से खीच लेना है और किपने पिक में स्क्वेयर यहां पे गसे बना लेना है तरीके से हमें सारे फ्लावर बना लेने हैं और यहां पर देखिए बीच के फोरकोड लेंगे हम तू इधर के और तू इधर के और यहां पर नोट लगा लेंगे अब इधर के कोड लेंगे फोर और हम यहां पर भी नोट लगा लेंगे तू किघेल है यहां पर लेंगे यहां पर लगा लिए हैं widता यहां जाएंब यहां पर इसी करना है यह देखिए यह जो हमारे यहां पर यहां पर फॉर वाइट और फॉर ग्लू कलर के कोड है तो हम यहां पर भी से जैसे हमने यहां पर नॉट लगाया है ऐसे ही लगा लेंगे और यहां पर देखिए तसरा गैप होना चीए तब ही हमारा यही इसके साइड में आएगा बिल्कुल नॉट तो यह देखिए इस तरीके से सभी कोड को हम पहले इस तरीके से कर लेंगे और फिर हम सारे कोड पे इसी तरीके से पाइपिंग कर लेंगे जैसे हमने यहां पर की है एक कोड लेंगे वाइपिंग कर लेंगे यह देखिए सेकेंड वाइपिंग कर लेंगे यह देखिए इधर के कोड पाइपिंग हो चुके है अब हम यहां पर देखिए इस तरीके से यहां पर भी हम यहां पर ब्लू वाले कोड पाइपिंग कर लेंगे इस तरीके सेकेंड वाले कोड लेंगे और फिर से पाइपिंग करेंगे यह देखिए थर्ड वाले कोड लेंगे और पाइपिंग कर लेंगे सारे कोड इस तरीके से हमने यहां पर पाइपिंग कर ली है और जो अब हमारे यहां पर भी हमें सेम ऐसे ही नोट लगा लेने हैं और जो वाइट कोड आये हैं उनको भी हमें इस तरीके से नोट लगा लेने हैं देखिए दो कोड इधर की दो कोड इधर की फोर कोड लेके हमने नोट लगा लिया है कि नोट में से टू कोड लेंगे और साइड वाले फिरसे नोट लगा देंगे और अब इदर वाला इन वीच वाले KOD लेंगे हम तू इदर के तू इदर की और फिरसे एक नोट लगा लेंगे और यहां पे भी हम सेम ऐसे ही करेंगे बीच के फोर कोड लेंगी नोट लगा लेंगी कि यहां पे साइड में हमें क्या करना है यह वाली अभी छोड़ देते हैं और यह वाली जो फोर कोड है हमारे टू जिस पर पाइपिंग हुई हुई है और टू ऐसे वाले यहां पे नोट लगाएंगे देखिए इस तरीके से और अब हमारे देखिए इस तरीके से यहां पे नोट लगाएंगे यहां पे गैप देना है देखिए अब इधर वाले फोर कोड में नोट लगा लेंगे अब बीच वाले जो फोर कोड है उनको लेके नोट लगा लेंगे और अब हम इनको एक्स्ट्रा कोड को कट करेंगे और पीछे की साइड पर चिपका देंगे इस तरीके से पकड़ेंगे और कोड को हम कट कर लेंगे इतनी दूर पर हमें कट करना है ताकि हम पीछे जब इनको चिपका है तो यह अच्छे से चिपक जाए तो यहां पर देखिए बीच के दो कोड लिए मेल्ट किए और यहां पर चिपका दिए अब साइड वाले दो कोड लेंगे ताकि यह पीछे से भी दिखने में अच्छी लगे इसलिए यहां पर अच्छे से चिपकाएंगे ऐसे नहीं है कि कोई कोड कहीं पर चिपका दिया कोई कोड कहीं पर चिपका दिया देखिए बारी बारी से इस तरीके से यहां भी चिपका लेंगे यह वाले कोट भी सारे पीछे से कि इस तरीके से हमें करना है आप क्या करेंगी क्थे साइड वाले कोड क्षे से ये करनें हैं आप अपनी मर्जी से कठ कर सक्ते हैं और इनकी लैंथ जो है वह इतनी मर्जी से रख सकते हैं यहां पर देखिए मैं इतनी यहां पर रख रही हूं कि जो यह साइड वाली कोड है इन में मोती ऐड़ करूंगी अब जाहू तो बैल एड़ कर सकते हैं पसंद से जो भी आपको पसंद हो कि और मेल्ट करके चिपका देंगे साइड वाले में भी बीट साइड करूंगी और यहां पर देखिए बीच में जो हमारे फूल कोड है उसमें देखिए बीच वाली जो टू कोड है उसमें मैंने बेट्स दाल दिया है और यहां पर इस तरीके की लटकन ली है मैंने तो यहां पर मैं डाल दूंगी एखिए बीच वाले में डाला है मैंने और यहां पर मेल्ट करेंगे और चिपका देंगे अब यहां पर दिखिए इधर वाले कोड में एक बैल डाल दूंगी और यहां पर भी इस तरीके से हुआ है मैल्ट करेंगे और चिपका देंगी कोड के लैंद आप अपने कोडिंग रख सकते हैं जितने आप को लंबी यह चोटी जितनी में चाहिए तो इस तरीके से हम यहां पर एक डिजाइन मिल जाएगा और सभी में हमें इसी तरीके से करने हैं फोर कोड लेंगी और यहां पर अपनी लैंद के अकोडिंग देखें यहां से कट कर लेंगे और साइड वाले दो को छोटे कट करने हैं कि मैं इसी तरीके से अपनी पसंद से मल्टी कलर यूज करें किया है तो बेट्स भी मैं मल्टी कलर की ही लगाऊंगी लेखे इस तरीके से आपे में बेट्स दाल दिया है तो यह देखिए इस तरीके से मैं डाल के सभी को और पूरी तोरण को इसी तरीके से हम बना के रेडी कर लेंगे तो यह देखिए फ्रेंस तोरन हमारी बनके रेडी हो चुकी है और मैंने या पर राउंड वाले मिरर लगाए हैं कुछ डायमेंड सीव के मिरर भी यहां पर लगा दिये हैं देखिए तोरण नमारी बनके रेडी हो चुकी है अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो के लाइक करें शेयर करें कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही जो बेल आइकन आता है उसको जुरूर प्रेस करें मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए थैंक्स वर वाचिंग मैं वीडियो बाई बाई मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में